वित्रो जय मता दी, आप देख रहे हैं धर्मसिक्छा धर्मसिक्छा में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं जिरूँ आज का संपून राशी फ़ले कर ये संपून राशी फ़ले हैं गुरुवार यानि की 24 दिसंबर 2020 का अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रमसंबत 2017 मार्क्सिस मास सुकलपक्ष की दस्मी दिथी दस्मी दिथी आज रात के 11 बच कर 46 मिर तक रहने वाले हैं उसके बाद 11 ही दिथियारंब हो जाएगी नचत्र आज रहने वाला असुनी असुनी नचत्र आज अहोरातर रहने वाला यानि की पूरी राती तक रहेगा वरत्योहर में ऐसा कुछ नहीं है में तो अगर आपको आज का पंचांग और फिर विस्तार से जाना है तो डिस्किप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है मुहाजाकरप आज का पंचांग विस्तार पुरुवक जान सकते हैं एक-एक मुहरतों के बाए में जान सकते हैं आज के संपून रासीफल के वीडियो में हम जानने वाले कुल 12 रासियों का आज का रासीफल साथ हम जानेंगे आज का सुब समय असुब समय दिसासूल सुब खादे रासी उनसार कौन सा खाद बतात आपके लिए सुब रहेगा रासी उनसार कौन सा रंग आपके लिए सुब रहेगा और रासी उनसार कौन सा अंक आपके लिए सुब रहने वाला है यानि कि आपके लिए आज का लगी नमर क्या रहने वाला है तो वीडियो में हमाई साथ अंतक बने रही है और संपुन रासिफल का लाव उठाईए वीडियो गर आपको पसंद आये ति वीडियो को लाइक तो जोरू करें साथ ही अपनी प्रतिकरिया में यानि की कमेंट बॉक्स में जे मातादी जोर लिखें अगर आपके कुछ सुझा तो भी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जोरू बताएं आपके सुझाओं का हमें इंतजार रहेगा आज का संपुन रासिफल आपको बता नारम करूं उससे पहले आएए एक निजर डालते हैं आज के गरहों की स्तिति पर क्योंकि गरहों की स्तिति पर ही पूरा का पूरा प्रता मस्तान में विराजित है जिसके फ्लसूरूप आज आपको आपके दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा आज कोई भी निर्नाए भावकतावस लेने से आपको बचना चाहिए अब परिशानी में कल को पर्ष सकते हैं, बेरोजगार जातकों को रोजगार की प्राप्ती हो सकती है, आपको आज भागे का साथ मिलेगा परिवार के कहीं दो सतस्यों के बीच, लेकिन आज मन मुटाओ हो सकता है, तो यहाँ पर आपको बीच बचाओ करना चाहिए, अगर प सुनुशनाई बातों पर आँख मुंद कर भरोसा ना करें, सच्चाई को पर्खें तब ही आगे बढ़ें, बात करेंगे व्यापार और धनकी, तो व्यापारियों को आज कोई भी निर्ने बहुत ही सोच समझ कर लेना चाहिए, किसी अचानक से आई चुनोतियों का सामना आ आप जिस लक्ष की प्राप्ति चाहते हैं, उसके लिए अच्छी योजना बना कर मेहनत करें, सफलता आपको तभी मिलेगी, स्वास्ते की बात करेंगर, तो आज आपको अपने स्वास्ते के परति सचेत रहना चाहिए, जिन जातकों को हाय या लो ब्लेट पेसर की सिकायत रहती है, वह अच्छा महसूस करेंगे, प्रेम समंद्ध की बात करें, प्रेम समंद्धों में आज जीवन साथी के साथ आपकी नौक ज्योंग भी हो सकती है, बाद में सब कुछ सामाने भी हो जाएगा, और विवाही जातक प्रेम समंद्ध में कोई भी न रहने, सूस समझ वरिषासी की, वरिषासीम चंद्रमा आज दूसरे स्थार में विराजित है, जिसके फ्रसुब आज आपका मन आत्मिय स्वास से भरपूर रहेगा, लेकिन मन में नकारत्माग विचार भी आ सकते हैं, छोटी मोटी परेशानियां आएंगी, लेकिन उन परेशानियों पर किलों में पर सकते हैं, व्यापार और धन की बात के तो आज आपको व्यापार में लाव होगा, व्यापार में जो भी आपके प्रतिद्वन्दी हैं, आज उन पर आप विजय प्राप्त कर सकते हैं, जो आतक नोकरी करते हैं, उनके लिए आज के ने अच्छा रहने वाला है आपके senior या boss आपकी काम से प्रहवित हो सकते हैं लेकिन आपको सलाह दी जाती है कि boss के सामने खुद की पैर भी ना करें इससे आप negative में भी जा सकते हैं विद्यार्थी की बात के प्रत्योक्षा प्रिक्षा की तैयारी करने वाले विद्यार्थी अपने दिड इच्छा सकती से लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं तो अपने प्रहई पर ध्यान दे स्वास्त की बात के तो आज आपको मौस्वी ब्यारियों को लेकर सतकता रखनी चाहिए आपके सररिक और मानसिक ब्यारी की जर आपका दूख हो सकता है व्यायाम करें खुली हवा में टहलें आपके स्वास्त के लिए अच्छा रहेगा प्रीम समंद की बात के तो अपनी बाते अपने जीवन साथी पर थोपने स्याज कला किस्तिती उत्पन हो सकती है अपने जीवन साथी को बराबर का अधिकार दें इससे आपके समंद मधूर बने रहेंगे आज के लिए हड़ी सब्जियां खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग महरून रंग और आपके लिए आज का लखी नमर 9 रहने वाला है बात करेंगे मिथुन राशी की मिथुन राशीम चंद्रमा आज तीसे स्थानमे विराजित है जिसके फ्रसुब आज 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 को आज के छोटे भाईबानों का सही और प्राप्त होगा आज किसी जरुरत्मन व्यक्ति की मदद जरूर करें इससे आपको भी फाइदा होगा आपके उच अधिकारी या पिता का सही होगा आपको प्राप्त हो सकता है सामाजी कारियों में आपकी रुची बढ़ेगी मन में नए ने विचार आएंगे इन विचारों को सहेज कर अपने जीवन में आगे बढ़ें सौधिष्ट भोजन का अनदा पुठा पाएंगे परिवार के साथ किसी धार्मिक यात्रा पे जाने के या धार्मिक कारी करने के अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं आज किसी गलत फ्हेमी के कारण आपके और आपके प्रिये जनों के बीच लराई हो सकती है तो यहां आपको साथनी बरतनी चाहिए व्यापार और धन की बात के आज आपको आपके केरियर में सफलता की प्राप्ती होगी आज आप अपने विरोधियों पर विजय प्राप्त कर पाएंगे आर्थिक मामलों में आपको सफलता की प्राप्ती होगी परिवार के किसी व्यक्ति से आपको धनलाब भी हो सकता है जो आतक नोकरी करते हैं उनको ओफिस में ऐसे लोगों से साधान रहना चाहिए जो उनके दोस्तों हैं लेकिन उनकी छवी विगारने की भी कोशिस करते रहते हैं विद्यार्थी की बात के तो विद्यार्थियों के लिए आज का इन मिलाला रहेगा परहाई से आपका मन भठकेगा ऐसे ही में अपने लक्ष का ध्यान करेंगे तो आपको फायदा भी होगा स्वास्ति की बात के तो आज आपका स्वास्ति अच्छा रहेगा आपके लिए आज का सूर रहेगा आपके लिए आज का सूर रंग गुलाबी रंग और आपके लिए आज का लकी निम्मर पांच रहने वाला बात किने करकासिकी करकासीम चंद्रमा आज चोथे अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आप किसी पर भी अपनी बात हैं धोपने की कोशिस ना करें आपको यहां से नुकसान हो सकता है आपके बच्चों के साथ आपके समंद अच्छे बना के रखने का आपको प्रयास करना चाहिए उनसे लड़ाई जहरे की संभामना भी बन रही है सांतिस अगर काम लेंगे तो आपके बहुत सारे काम भी बन सकते हैं अपने लगनों और आत्म विस्वास से आप अपने कारियों को बहतर डंग से कर पाएंगे जो आतक मीडिया से जुरे हुए हैं उनके लिए आज कर दिन अच्छा रहने वाला है व्यापार और धन की बात के तो आज आप अपने साहस और पराकरम के बल पर अपने कारी स्थिती में सुधार ला सकते हैं आपका आर्थिक पक्ष मजबूत होगा यस और किरती में भी विर्थी होगी आपके व्यापार में तेजी देखने को मिलेगा, अपने काम पर फोकस हैं, इससे आपको फायदा होगा नोकरी करने वाई जातकों के लिए आज कर दिन अपने सीनियर अधिकारियों से मतभेद बढ़ सकते हैं, तो यहाँ पर आपको साभधने इनिश्ची तोर पर बढ़तनी चाहिए, अपने फिजूल खर्चों पर भी नियंतन रखें विद्यार्थी की बात के तो आज विद्यार्थियों को सिक्षा के छेतर में सुवफ़ फलों की प्राप्ती होगी, तो डट कर मेहनत करें सुवास्त की बात के जिन जातकों को जोरों का दर्द रहता है, उन्हें आज परिषा नहीं हो सकती है, आज आपका ब्लड पेसर नौर्मल रहेगा, वियायायम करें, योग करें, इससे आपको फायदा सुवास्त में होगा प्रेम समन्त की बात करेंगे आज आपके जीवन साथी के साथ किसी दूसरे के वज़े से मदभेद उत्पन हो सकते हैं तो कुछ भी ऐसा सोचने से पाथे बातों को गहराई से जानने की कोसिस करें आज की नगर मसूर की दाल अपने खादे पतात में सामिल कहेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग पिला रंग और आपके लिए आज का लकी नमर आठ रहने वाला है बात करेंगे सिंग रासी की सिंग रासीम चंदरमा आज पांचमें स्थान में विराजीत है जिसके फ्रसुब आज आज आपको कई परकार के परिशानियों से मुक्ति मिल सकती कलात्मक कारियों में आपके रुची बढ़ेगी आपके व्यक्तित में सकारात्मक बदलाओ भी आ सकता है आज अपनी माता के साथ कुछ समय बिटाएं और उनकी मन इस्तेती को समझें इससे आपको असी मन की सांती मिलेगी यदि आप साधी सुदा हैं तो आपके सोस्काल पक से किसी के साथ वादब्याद हो सकते हैं तो यहां पर साब्धानी आपको बढ़तनी चाहिए आज आप अपने बच्चों की परहाई को लेकर चिंतित रह सकते हैं इसके लिए आपको अपने बच्चों की परहाई में रूची समझनी होगी बच्चों को उनके केरियर के परती भी प्रेड़ीत करें व्यापार और धन की बातकित व्यापारियों के लिए आज के अच्छा रहने वाला है आपके आत्मिस्वास में विर्धी होगी जिसका फाइदा आपको भी व्यापार में मिलेगा आज केसी जोनत्वन व्यक्ति को धन का दान जरूर करें नोकरी करने वाले जात्कों के लिए आज के इस सामाने रहने वाला है नोकरी में परिवर्थन का मन भी आपका हो सकता है कुछ जात्कों को सट्टे बाजी से आद लाब भी हो सकता है बात केंगे विद्यार्थी की विद्यार्थियों का मन चंचल रहेगा अपने आपको सोसल मेडिया और मुवाइल फोन से धर दूर रखे अब आपको अपने केरियर के परती सचित हो जाना चाहिए स्वास्त की बात कित आज आपको किसी प्रकार की चिंता रह सकती है मन असांत भी रहेगा जो आतक पहले सही बिमार है उन्हें अपने स्वास्त का ज्यादा ध्यान रखना चाहिए बात करेंगे प्रीम समद्की तो आज आप जीवन साथी को समय दे पाएंगे जीवन साथी पर किसी प्रकार का सक करने से पहले सच्चाई को जोड जानने की कोशिस करें अगर आप लंबे समय से प्यार के जहर की सूच रहें तो यह समय आपके लिए अच्छा साबित हो सकता है आज की दिगर हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग लालदन और आपके लिए आज का लकी नमर दो रहने वाला है बात करेंगे आप कन्याना से की कन्याना सेम चंद्रमा आज छटे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपके कारियों के दिखता रहेगी कारि छेत में परिवर्तन का मन भी आपका हो सकता है आज आप अपनी वानी की मधुर्टा से बहु सारे कामों को लिफटा पाएंगे आज आप अपनी वानी पर अंकुस अगर नहीं लगाएंगे तो बहु सारी लोगों के आक्रोस का सामना आपको करना पड़ सकता है सासन और सत्ता के लोगों से कुछ सहयोग आपको आज मिल सकता है आपके परिवार की पर्तिष्ठा बढ़ेगी अगर कुछ नया कारी आप आरम करना चाहते हैं तो आज उसमें कुछ समस्य वत्पन हो सकती है मन में किसी प्रकार की चिंता भी आपको रह सकती है बात केंगे व्यापार उधन की तो अगर कहीं आपके पैसे बकाया हैं तो वहाँ से पैसे वसूली की पूरी संभावना बन रही है पिछले कर्ज को आप चुका पाएंगे व्यापार में अगर कुछ लंबे समय से दिक्कतें चली आड़ी है तो उसे खत्म करना अब अतियावसेक हो गया है इससे आपको बहुत ज़्यादा हानी का सामना वर्णा करना पर सकता है बात करेंगे विद्यार्थी की विद्यार्थियों का मन परहाई में लगेगा लेकिन सफलता प्राप्ट करने के लिए आपको और भी ज़दा मेहनत करने की आवश सकता है स्वास्त की बात के तो जिन जातकों को जोरों का दर्द या गठिया से समंधि समस्या है उन्हें आज थोरी परिशानी का सामना करना पर सकता है आज आपको तुनावपूर्ण वतावरन में रहने की सला बिलकुल भी नहीं दी जारी है प्रेम समंध की बात के तो आज आपका पारिवारिक जीवन सुख में रहेगा जीवन साथी को समय दें उन्हें समझ है इससे आपके प्रेम समंध में नई उर्जा का संचार होगा लेकिन प्रेम समंधों में सोच समझ कर आगे बरहें किसी तीसरे व्यक्ति की वजह से अपने प्रेम समंध में तरारुत पन्न ना होने दें आज के निगर गेहूं से बनीवी चीएं खाएंगे तापके लिए सुख रहेगा आपके लिए आज का सुख रंग गुलाबी रंग और आपके लिए आज का लखी नमर चार रहने वाला है बात करेंगे तोलारा सीम चंदर्मा आज साथमें अस्थान में विराजित है जिससे आपका कारी भी प्रभावित हो सकता है आज आपकी बोली गई बातों को आपके पर्तिद्वन्दी द्वरा तोर मरोर का पेस किया जा सकता है तो कुछ भी बोलते समय साब्धानी जोर बरतने किनी-किनी जातकों को उनके पिता के साथ समथ बिगर सकते हैं तो यहां आपको सब्धानी बरतनी चाहिए आज घर से अपने बड़े का असिवाद लेकर किसी काम के लिए निकलेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी ओफिस या व्यापार में आपके सहकर्मियों के साथ आपका दिन अच्छा बीटेगा बात करने व्यापार और धनकी तो व्यापार के द्रिश्टी से आज की आपके लिए अच्छा रहने वाला है जो आतक व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाब भी होगा समान व्यापारियों के बीच आपकी परतिष्ठा बढ़ेगी आविशक्ता होने पर आपको आपके भाई बैनों से आपकी मदद भी मिल सकती है नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज करने अच्छा रहने वाला है ओफिस में सहकर्मी और सिनियर के बीच आपका मान समान बढ़ेगा विद्यार्थी की बात के तो आपको आज लक्ष की प्राप्ती के लिए ज्यादा महत करने की आवे सकता है ज्यादा महनत करेंगे तो ही आपको सफलता की प्राप्ती होगी तो महनत में किसी परकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें स्वास्त की बात के तो स्वास्त की दिष्टी से कुल मिलाकर आज के आपके लिए अच्छा रहने वाला है किनी किनी जातकों को किसी परकार की चिंताज रह सकती है प्रेम समन्त की बात के तो विवाहित जातकों को आज जीवन साथी का सहयोग प्राप्थ होगा जो आतक और विवाहित है उन्हें कोई नया पार्टनर भी आज मिल सकता है आज की निगर तांबे के बतन में पानी पीते हैं तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबर्ण केसर या रहें और आपके लिए आज का लगी नमर छे रहने वाला है बात करेंगे विश्चीकरासिकी विश्चीकरासिम चंद्रमा आज आठीवें स्थाने विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपको परिवार जुनों का साथ मिलेगा खास करके छोटे भाई बहनों से माता पिता से भी आर्थिक सहयोग आपको मिल सकता है परिवार में सुक सांती का माहल भी बना रहेगा जिसके फ्रसुब घर में सकारत मकता भी रहेगी लेकिन आज आपके लिए लड़ाई जेगरे की योगबन है तो आपको सबसे अच्छे समन्द बना के रखने होंगे खास करके सगे समन्दियों से परोस्यों से किनी किनी जातकों को कोई अच्छा दोस्त भी मिल सकता है लेकिन किसी नई पर भरसा करने से पहले उनकी जांत ज़र करें आज आपके जिद्धी रविये की वज़े से आपको कुछ नुकसान हो सकता है तो कलप्राओं के पीछे ना दोने सोच समझ कर काम ले अगर अपने पिताय और धरम्गो की सला से कोई कारी को आप करेंगे तो उसमें आप को सफलता मिलेगी व्यापार औधन की बात के तो आज आपको व्यापार में करी चुनोतियों का सामना करना पर सकता है लेकिन इस चुनोति से घवराएं नहीं बल्कि इसका सामना डट करके आज किसी पैसे उधार लेने से बिल्कुल बचे आज कर लिए कि पैसे आप जल्दी से चुखाना ही पाएंगे जो आतक नोकृरी करते हैं उनके साकर्मियों के साथ उनके समन भिगर सकते हैं आज आपके सहकर्मी, आपके बड़े प्रतिद्वंदी साबित हो सकते हैं इस से बचने के लिए आपके senior के सामने आपको अपने आपको अच्छे से परजेंट करना होगा आज आपके खर्च में भी विरधी हो सकती है विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज करें सामाने रहने वाले हैं अपने समय को बरबाद करने से बचें समय का एक एक पल महतपूर्न है उस पल का लावज़र उठा हुए अभी अपना ध्यान सिर्फ और सिर्फ अपने परहाई में ही लगा हुए स्वास्त की बात के तो आज आपका स्वास्त अच्छा रहेगा लेकिन आपको अपने स्वास्त का ध्यान देना चाहिए तले भुने और मसाईदार खानों से दूर रहेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा प्रेम सबंद की बात के तो जीवन साथी के साथ हलकी नोगजों के बाद अच्छे समन बनेंगे आपको कोई आज पार्टनर मिल सकता है लेकिन पार्टनर का चुनाओ करने से पहले साब्धानी जवर बरते हैं प्यार के जहार करने साथ बचे हैं आज के लिए गुर अपने खादे बतात में सामिल करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबं गुलाबी रंग और आपके लिए आज का लकी नमर तीन रहने वाला है बात करेंगे धनु आसिकी धनु आसिम चंदरबा आँ नौए अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आप अपनी भातों को समाज में अच्छे रंग से रख पाएंगे जिसके फ्रसुप आपके चाहने वालों की संख्या में विर्दे भी होगी अगर आप रादनिती से जूरे हुए है तो उसका भरपूर लाब आपको मिलेगा आपके संतान का सहयोग आपको प्राप्थ होगा कोई पुराना रुका हुआ फसावा काम आपका पूरा हो सकता है सरकारी कारियों से भी आपको लाब मिलेगा आपको आज आपके मित्रों का सहयोग भी प्राप्थ होगा आज आप मानसिक सांती का अन्भव करेंगे लेकिन कुछ जातक किसी अज्यात भैस्याज परेसान भी रह सकते हैं व्यापार और धन की बात कें चाहे व्यापार करते हो जौब करते हो आपके अधिनेस्त करमचारियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा किसी करीबी मित्री या सगे समंध्यों की मदद से व्यापार में लाब भी आपको हो सकता है आपके आज व्यापारिक परतिदंदी आपको व्यापार में नुक्सान पहुशाने की कोशिस कर सकते हैं लेकिन व्यापार में आपकी स्थिति अच्छी बनी रहेगी जिन जात्कों को मकान या गारी की तलास है उनकी तलास पूरी हो सकती है जो अतक नोकरी कर रहे हैं उनके लिए भी आज के ने अच्छा रहने वाला है ओफिस में कोई नई जीमिदारी आपको दी जा सकती है आपके ट्रांसफर वने के योग भी बन रहे हैं बात केंगे विद्यार्थी की विद्यार्थियों के लिए आज के अच्छा रहने वाला जो विद्यार्थी प्रद्योगता परिच्छा की त्यारी कर रहे हैं उन्हें सफलताज मिल सकती है स्वास्त की बात के तो आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है मांसिक सांती का अन्वह भी करेंगे प्रेम समंद की बात करें प्रेम समंदों को सुधरिट बनाने के लिए आज अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं अपने आपको उचा और अपने जीवन साथी को नीचा दिखाने की कोशिज तो भूल कर भी ना करें इससे आज वाद वाद की सिती उत्पन हो सकती है जिन अवविवाही जातकों को साथी की तलास है उनकी खोज पूरी हो सकती है आज की निगर दूद से बनी वी चीये खाएंगे तो आपके लिए आज का सुब्रम फीला रहे हैं आपके पर्तिदोंदियों को परास्त करने में आपको सफलता प्राप्त होगी अपने घर के कारियों में आज आप वैस्त रहेंगे भगवान के पर्ति आपकी आस्था बढ़ेगी लेकिन संतान से थोरी चिंता आपको रह सकती है तो संतान का ध्यान जोर रखें आज घर में कला का महल भी बन सकता है आज आप आत्मिस्वास से भरपूर रहेंगे परन्तु पिता के स्वास्ते से थरच चिंदिद भी रह सकते हैं बात करेंगे व्यापार और धनकी तो आज आप में आत्मिस्वास भरपूर होने के कारण आप मांसिक तोर पर मजबूत नजर आएंगे जिसका फायदा आपको भी व्यापार में मिलेगा जो अतक नोगरी कर रहें उन्हें अपने सहकर्मियों से चुनती मिल सकती है आज आपके खर्च भी ज़्यदा हो सकते हैं तो फिजूल खर्चों पर नियन तंजर रखें विद्याथी की बात के तो आज आपके मित्मियों आपका ध्यान परही से भटका सकते हैं मुआल फोन में ज़्यदा समय की बरवादी ना करें अपने परहिपशी ध्यान दें स्वास्त की बात के तो आज आफको अपने स्वास्त का प्रति सचेत चाहिए कोई पुराने बीमारी आपको परिशान कर सकती है कोश जातकों को जोरों का दर्ध परिशान कर सकता है तो हलका व्यायाम करना आपके लिए अतियुत्तम रहेगा बात करेंगे प्रेम समन्दों के लिए आज करें अच्छा रहने वाला है जीवन साथी के साथ आपका समय अच्छा बीटेगा साथी आप यह भी जान पाएंगे कि आपका पार्टनर आप से कितना प्यार करता है आज के निगर उरत की डाल खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग हरा राएंग और आपके लिए आज का लकी नमर छे रहने वाला है बात करेंगे कुमरासी की, कुमरासीन चंदरमा आज 11 हुए अस्थान में विराजित है, जिसके फ्रसुप जो महनत आपने बीते दिनों में किया है, उसका फल आपको अब मिलेगा, जिसके कारण आपके आत्मी स्वाज में वर्धी होगी, आज आप कोई भी कारी करने के लिए पेरिट रहेंगे, इस नए कारी में आपको सफलता भी मिलेगी, नए लोगों से मिलना और दोस्ती होना संभव है, आपको आज कुछ पारिवारिक समस्या का सामना भी करना पर सकता है, लेकिन आप अपने बुद्धी का इस्तेमाल करेंगे, तो पारिवारिक समस्या सुधा आपको सफलता प्राप्त होगी, आज अपने धहरी में कमी आपके आ सकती है, जिसके कार्ण आपके बने हुए काम भी विगर सकते हैं, व्यापार अधन की बात के तो आज आप आपने बात करने की छमता और काम करने की छमता से, व्यापार में विर्धी कर पाएंगे, आपक आये में बरहतरी होगी जो आतक नोकरी करते हैं उनके सीनियर अधिकारी उनसे परसंद रहेंगे आज किसी को कर्ज देने से बिल्कुल बचें अगर कोई जोरत्मन वक्ति ना हो तो उसे पैसे का उधार ना दे ऐसे पैसे आपके डूब सकते हैं विद्यार्थी की बात के तो विद्यार्थियों के लिए आज के अच्छा रहने वाला है आज आप अपने पढ़ाई के लिए अनुकुल इस्थि का अनुभव करेंगे तो ऐसी इस्थि का लाव जो उठावे ज्याद आपने पढ़ाई पर ध्यान दें स्वास्त की बात के तो आज आपने खान पान पर पेट समंदी के सी दिकत का सामना आपको करना पढ़ सकता है तो अपने स्वास्त पर ध्यान देने की आवि Garcia आपको प्रैम समंद के बात के चोटी शोटी बातों को लेकर आज अपने जीवन साथी के साथ आप उलच सकते हैं एक दूसरे से वाद वायाद के से दिएपन हो सक लेकिन यह सब होने के बाब जूद आपके रिष्टे मधूर बने रहेंगे जीवन साथ ही या अपने प्रेमी प्रेमी का के साथ समय विताएं इससे आपके प्रेम समझ अच्छे बने रहेंगे आज के इनकर चांदी के वर्तन में खीर खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आज आपको संतान के तरफ से खुसी हो सकती है परिवार में साकारत वंग वातावर निसकान बनेगा किसी पुराने समस्या का अंत भी हो सकता है आपके आत्मिस्वास में कमी आ सकती है साथ ही अपनी वानी पे नियंतन भी रखे क्योंकि आज आपके लड़ाई जहरे के व्यापार करते हैं तो उनके साथ मिलकर आप अपने व्यापार को लाब में भी ले जा सकते हैं अगर अच्छी योजना बनाएंगे और उस पर अमल भी करेंगे तो आप अपने हानी को लाब में भी बदल सकते हैं विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों का मन चंचल होगा जो अदक हाय या लो ब्लेट पेसर की सिकायत रखते हैं उन्हें आज अपना ध्यांद विशेश दोर पर रखना चाहिए प्रेम समन्द की बात के तो प्रेम समन्दों के लिए आज की अच्छा रहने वाला है जीवन साथी को समय दे और उनकी भावनाओं की कदर करें इ आज की लिए अच्छा रहने वाल आज की कि दूत या दूत से बने वीचीह कहाएं आपके लिए आज का सुब्लण पीला रहे हैं और आपके लिए आज का लटी नम skate 2 रहने वाला है तो मित JIMीत यह था आज के बारा रासी का रासी भल अब जानेते наय're print आज का सुब काड़ी आप आरंब ना करें इसमें आपको और सफलता हाथ लग सकती एक असूप समय होता है दिसासूल आप दक्षिन दिसा में किसी भी खास प्रियोजन से याता ना करें आज नुकसान यहां पर हो सकता है आपके सुब खाद्याज का जीरा रहने वाला है जीरे का एक दो द देखते रहें धर्म सिक्षा जै माता दी